अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट। और ये वीडियो उनके लिए है जो लोग सऊदी अरब के अंदर अभी रहते हैं या सऊदी अरब से कोई भी सफ़र करना चाहते हैं, क्योंकि हम कुछ इम्पोर्टेंट और ज़रूरी अपडेट बताएंगे। सबसे पहले अपडेट अभी जो बताएंगे वो कोरोना को लेकर है, मतलब जो वैक्सीन लगाई जा रही है उसको लेकर है। इसके साथ जो अगली अपडेट है, कुवैत के अंदर काफ़ी लोग इलीगल तरीके से बाहर में भाग जाते हैं या कुछ गलती करते हैं, तो उनको लेकर भी एक नई अपडेट गवर्नमेंट की तरफ से अभी दिया गया है। इसके साथ जो अगली अपडेट दी गई है वो स्कूल ओपन करने को लेकर है। स्कूल कब ओपन किया जाएगा, स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से क्या नए निर्देश जारी किए गए हैं। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी में अभी एक नए नियम को लेकर है, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग सऊदी अरब के अंदर रहते हैं और गलती करते हैं तो उनके ऊपर जुर्माना लगाया जाता है। तो ऐसे में कुछ नई अपडेट दी गई। इसके साथ जो ग्रीन लिस्ट है उसको लेकर भी एक नई अपडेट है और फ्लाइट को लेकर जो नई अपडेट बाकी दी गई है वो सारी अपडेट हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, सऊदी की पहली अपडेट ही अभी जो वैक्सीन है उसको लेकर है। सऊदी के नागरिक और निवासियों ने एक तरह से शिकायत दर्ज किया है, क्योंकि सऊदी के अंदर जो नियुक्ति है उसको करने में असमर्थ है। मतलब कोरोना वायरस के खिलाफ जो टीकाकरण लगाया जा रहा है उसमें काफ़ी ज़्यादा जो दिक्कत है वो देखने को मिल रही है बुकिंग में। तो ऐसे में सऊदी के औकात के अनुसार ये कहा गया है कि अभी ये संकट एक तरह से बड़ा है और दबाव के कारण, मतलब जो स्कूल है उसके दबाव के कारण लोग परेशान हैं। आगे ये भी कहा गया है कि 15 वैक्सीन केंद्र प्रतिदिन लगभग 9000 जो लोग हैं उनको यहाँ पर टीकाकरण दिया जाता है। और स्वास्थ्य मंत्रालय ये कहा है कि अगले सप्ताह 3 नए केंद्र जल्द ओपन किए जाएंगे ताकि जो बच्चे हैं उनको जल्द वैक्सीन दिया जाए और जल्द स्कूल ओपन किया जाए। इसी के साथ हम आपको अगली अपडेट बताते हैं जो स्कूल ओपन करने को लेकर है। तो यहाँ पर अपडेट ये है कि अभी जो स्कूल है उसको ओपन करने को लेकर और जो बाकी अपडेट है उसके अनुसार स्वास्थ्य मंत्रालय के ऊपर निर्भर करता है कि कब ये सारा काम स्टार्ट किया जाएगा, क्योंकि स्वास्थ्य मंत्रालय के बयान के अनुसार हम आपको ये अपडेट बता रहे हैं। दोस्तों, अगली अपडेट भी सऊदी से है। सऊदी के अम्मान की गलियों में अजीब तरह से एक दौड़ती हुई दुल्हन, मतलब उसका वीडियो अभी जॉर्डन के समाज में विवाद खड़ा कर दिया है। और यहाँ पर यह देखने को मिला है कि सड़क पर एक जो औरत है वो दौड़ रही है और उसके पीछे एक दोस्त भी चल रहा है। तो ऐसे में ये कहा गया है कि यह एक तरह से पार्टी में जाने के लिए मतलब सहमत व्यक्त की है, लेकिन यहाँ पर अगर पूरी तरह से बात की जाए तो इस नियम के अनुसार, मतलब सऊदी के नियम के अनुसार ये उल्लंघन है। बाकी आप फोटो में देख ही सकते हो और बाकी कंट्रियों में इस तरह के केस देखने को मिलते हैं, लेकिन सऊदी अरब के अंदर कुछ अभी विवाद देखने को मिला है। दोस्तों, अगली अपडेट उनके लिए है जो लोग सऊदी अरब के अंदर रहते हैं और किसी भी कारण की वजह से वो इलीगल हो जाते हैं, इनहास हो जाते हैं और उनके ऊपर जो केस है वो सऊदी के जो भी कपिल हैं वो कर देते हैं। तो ऐसे में उनके लिए एक बहुत ही बुरी अपडेट दी गई है गवर्नमेंट की तरफ से। मतलब सऊदी के अल मदीना अल मुनव्वरा पुलिस के जिले के सहायक निदेशक कर्नल अब्दुल रहीम अल मगदाबी की तरफ से पुष्टि किया गया है कि उल्लंघनकर्ता को सहायता और सेवा प्रदान करने में शामिल लोगों के साथ कोई भी रियायत नहीं किया जाएगा। मतलब यहाँ पर अगर पूरी तरह से बात किया जाए तो अगर कोई भी सऊदी अरब के अंदर भाग जाता है, इलीगल तरीके से काम करता है, बाद में किसी भी सिस्टम की वजह से वो अपना एक तरह से जो इकामा है वो लगा लेता है और सुविधा जो है वो प्रदान कर लेता है। तो ऐसे में ये कहा गया है कि जिसको भी पकड़ा जाएगा, चाहे वो कोई भी हो, तो उसके ऊपर अब पंद्रह साल की जेल, इसके साथ मिलियन रियाल जुर्माना। तो ये एक बहुत ही बुरी अपडेट है और उसके ऊपर वारंट गिरफ्तारी भी की जाएगी और यह एक बहुत ही बड़ा अपराध बताया गया है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से। तो अगर आप सऊदी में रहते हो तो आप कोई भी ऐसी गलती ना करें, जहां तक हो सके वहां तक इलीगल ना हो और अगर दिक्कत होती है तो आप ज़रूर अपने एम्बेसी से संपर्क करें। दोस्तों सऊदी की अगली अपडेट मक्का में अल नूर स्पेशलिस्ट अस्पताल के आपातकालीन विभाग से बताया गया है कि एक डॉक्टर को एक ऑडिटर द्वारा चेहरे पर थप्पड़ मार दिया गया। मतलब यहाँ पर क्या हुआ है कि जो भी ऑडिटर है वो काफ़ी टाइम से अस्पताल में था और उसने शिकायत भी दर्ज की कि हमारा जो मेडिकल जांच हो किया जाए और उसके बाद जो परिणाम है वो देखा जाए। तो यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रतीक्षा कर रहा था, उसने तेज़ी से आवाज़ भी लगाई, लंबा इंतज़ार भी किया और उसके बाद में भी वहाँ पर कोई भी सुनवाई नहीं हुई। फिर उसने क्या किया कि डायरेक्ट जो भी मेडिकल टीम है, मतलब जो भी डॉक्टर है उसके पास गया और उसके बाद में उसको तेज़ी से थप्पड़ मारा और थप्पड़ मारने के बाद में देखा गया कि उसका जो चश्मा है वो टूट गया और काफ़ी डॉक्टर वहाँ पर इकट्ठा हुए, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर लड़ाई झगड़ा हुआ, मतलब काफ़ी ज़्यादा बातचीत हुई। तो इस तरह से सऊदी के अंदर देखने को मिल रहे हैं कुछ केस, क्योंकि जो भी अस्पताल है वहाँ पर काफ़ी लोगों की भीड़ भी होती है। तो ऐसे में जो डॉक्टर हैं वो भी एक तरह से कुछ इस तरह से लापरवाह देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों सऊदी के अंदर अभी एक वीडियो वायरल हो रहा है जहां पर ये देखा जा रहा है कि लोग जो है शॉर्ट्स, जो अभद्र कपड़े हैं वो कई जगहों पर, ऐसी जगहों पर पहन रहे हैं जहां पर पब्लिक एरिया है। तो ऐसे में ये कहा गया है एक सांसद के तहत कि अगर आप कोई भी शॉर्ट्स पहनते हो तो आप मॉल के अंदर पहन सकते हो, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप जो है पब्लिक प्लेस में कहीं भी ऐसी कोई गलती ना करें, क्योंकि ये है धर्म और परंपरा के खिलाफ है और अगर कोई भी पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो आप ऐसी कोई गलती ना करें। जो छोटे कपड़े होते हैं, शॉर्ट्स होते हैं, उनके लिए ये कहा गया। दोस्तों अगली अपडेट भी इलीगल को लेकर है। सऊदी अरब के अंदर एक सप्ताह के भीतर सोलह हजार उल्लंघनकर्ता की गिरफ्तारी हुई है।
मंत्रालय ने आगे कहा कि 12 से 18 अगस्त की अवधि के दौरान 15,900 उल्लंघनकर्ता को गिरफ्तार किया गया है और निवास प्रणाली के जो उल्लंघनकर्ता है 5436, इसके साथ सुरक्षा प्रणाली के 9075 उल्लंघनकर्ता, श्रम प्रणाली के एक हज़ार तीन सौ नवासी उल्लंघनकर्ता शामिल हुए थे। वर्तमान में अठहत्तर हज़ार दो सौ छियासी उल्लंघनकर्ता हैं, जिसमें पैंसठ हज़ार एक सौ चौंसठ पुरुष शामिल हैं और तेरह हज़ार एक सौ बाईस महिलाएं। आगे कहा गया है कि अट्ठावन हज़ार तीन सौ उल्लंघनकर्ता को यात्रा दस्तावेज प्राप्त करने के बाद में आगे जो राजनयिक है, मतलब जो मिशन है, जो एम्बेसी है, उसके पास भेज दिया गया है। तीन हज़ार आठ सौ सत्तासी उल्लंघनकर्ता को यात्रा आरक्षण पूरा करने के लिए भेज दिया गया है। इसके साथ आठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस उल्लंघनकर्ता को उनके देश भी भेज दिया गया है। दोस्तों अगली अपडेट अबू धाबी पर्यटन और संस्कृति विभाग की तरफ से कहा गया है कि सऊदी अरब सहित अब होटलों को यहाँ पर संक्रोध में छूट भी दी गई है, जैसे कि ग्रीन लिस्ट में शामिल किया गया है सऊदी अरब, बहरीन, चीन, Hong Kong, Singapore, Ireland, Brunei, Australia और अल्बानिया। इन कंट्री को यहाँ पर छूट दिया गया है अमरात समाचार एजेंसी के तहत। और ये जितने भी रूल अभी लागू किए जाएंगे उनके लिए बताया गया है कि अभी 20 अगस्त दोपहर 12 बजे से यह नियम लागू कर दिए जाएंगे, इन लोगों को छोड़ दिया जाएगा। अगर कोई भी अभी यात्रा से 28 दिन पहले अंतिम टीका खुराक लेता है तो उसको भी यहाँ पर छोड़ दिया जाएगा, जैसे कि Abu Dhabi, Bahrain, Greece, Seychelles, Serbia, मतलब इनको भी यहाँ पर होटल संक्रोध के लिए नहीं कहा गया है। दोस्तों सऊदी की अगली अपडेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि सऊदी के अंदर काफ़ी लोग रहते हैं। तो ऐसे में हम आपको बता दें कि अगर आप कहीं भी कचरा इकट्ठा करते हो, उसको जलाते हो या पानी में फेंकते हो, मतलब इस तरह के अगर आप अपराध करते हो तो आप यहाँ पर सावधान हो जाइए, क्योंकि सार्वजनिक स्वास्थ्य के अनुसार ये कहा गया है कि अगर कोई भी इस तरह की गलती करता है तो उसके ऊपर 10 साल की जेल, इसके साथ 30 मिलियन रियाल जुर्माना, इसमें से कुछ भी आपके ऊपर लगाया जा सकता है अगर कोई भी ऐसी गलती करता है। इसके साथ ये भी चेतावनी दिया गया है कि अगर 3 साल के भीतर अगर वो ये सज़ा दोहराता है तो उसकी सज़ा और जो भी नियम है उसके साथ डबल कर दिया जाएगा। और आगे कहा गया है कि फिर दोहराता है तो 1 करोड़ का जुर्माना भी लगाया जाएगा और उसका जो लाइसेंस है वो भी 6 महीने के लिए रद्द कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप सऊदी के अंदर रहते हो तो ये ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों आगे हम फ्लाइट के बारे में कुछ ज़रूरी और इम्पोर्टेंट अपडेट बताते हैं। अगर आप सऊदी अरब के अंदर एंट्री करना चाहते हो तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, क्योंकि कुछ दूसरी कंट्री के तहत लोग एंट्री कर रहे हैं और वो ऐसे लोग एंट्री कर रहे हैं जो लोग इंजीनियर हैं, बड़ी पोस्ट पर हैं। तो ऐसे में आपको थोड़ा वेट करना है। सऊदी अरब के अंदर जो घरेलू उड़ान है उसकी पूरी क्षमता भी कर ली गई है और यहाँ पर जो आइटा है उसने भी ये कहा है कि हम तवक्कलना एप्लीकेशन को जल्द यहाँ पर कनेक्ट लिंक करेंगे और उसके बाद में जो डायरेक्ट फ्लाइट है वो भी हम कुछ कंट्री के लिए स्टार्ट करेंगे। तो ये एक बड़ी खुशखबरी है। जैसे ही बाकी नई अपडेट आती है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से हम आपको अपडेट करेंगे।